हेलो यूट्यूब, कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और आप देख रहे हो आपका favourite channel bull fitness official. दोस्तों, आज एक बहुत अच्छी वीडियो लेके आया हूँ। ये वीडियो हर एज ग्रुप के लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाली है, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना, क्योंकि एक एक वर्ड बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आज का टॉपिक है fat loss, weight loss. 80% से ज़्यादा लोग इसी चीज़ में कंफ्यूज रहते हैं कि वेट लॉस क्या है और fat loss क्या है। तो वेट लॉस दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ कि वेट हमारी बोन्स में होता है, वेट हमारी मसल्स में होता है। तो हमें मसल्स को कम नहीं करना है, हमें बोन्स को कम नहीं करना है, हमें कमज़ोर नहीं होना है। तो वेट लॉस को भूल जाओ। हमारा टॉपिक है fat loss, तो हम बात करेंगे fat loss के ऊपर। तो अब जो fat loss करना चाहते हैं, जो थोड़े से हेल्दी हैं, चबी हैं, तो जो fat loss करना चाहते हैं वो क्या करते हैं, उनको कोई भी fitness फ्रीक दिख जाता है या वो जिस दिन उनको कोई एडवाइस कर देता है कि आप ऐसा करो, आप जिम चले जाओ, तो वो पहले दिन जिम में जाएंगे और किसी कोई सीनियर प्लेयर से, ट्रेनर से, या जो भी उन्हें कोई अच्छा सा दिखेगा, हाँ भाई ये लड़का फिट है, तो उससे क्या करेंगे, भैया देखना मेरा ये पेट यहाँ से साइड से कम हो जाएगा, कितने दिन में कम हो जाएगा, मेरा ये जो लाइन कितने दिन में आ जाएगी, भैया मेरा आर्म्स फैट कितने दिन में कम हो जाएगा, भैया ये कब कितने दिन लग जाएंगे, भैया कोई इसके लिए टैबलेट होती है क्या, भैया कोई दवाई बता दो, भैया कोई प्रोडक्ट ऐसा आता है अच्छा सा जो मुझे ऐसा कर दे। भाई जब 20 साल 25 साल से इस फैट को बच्चे की तरह पाला है आपने, क्या क्या खाया है कितने दिनों से, और आप चाह रहे हो कि मतलब भाई कुछ ऐसा कोई बाबा जी का प्रसाद आपको दे दें कि आप सुबह उठो और यहाँ ऋतिक रोशन बन जाओ, है ना, और घर से बाहर निकलो 10 लोग आपके साथ सेल्फी खिंचाने आ जाएं, अरे भाई क्या तगड़ी बॉडी बना ली। ऐसा ऐसा नहीं होता है। ये सिर्फ ये बातें करने में ही अच्छी लगती हैं कि कोई दवाई दे दो, और जो शॉर्टकट आप चाह रहे हो ना कि कोई प्रोडक्ट दे दो, कोई पाउडर दे दो, मिला के पी लें और 10 दिन में भैया fat loss हो गया, वो शॉर्टकट आपको रियल लाइफ में लॉन्ग टर्म में, शॉर्ट टर्म में आपको पता नहीं चलेगा, लॉन्ग टर्म में वो आपको नुकसान करेगा कहीं ना कहीं, क्योंकि जो प्रोसेस आपने फैट गेन करने की की है, जो सर जो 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 टाइम आपने फैट गेन करने का लगाया है, तो वो एकदम से कम करोगे तो कहीं ना कहीं तो आपको लॉस होगा ना लॉन्ग टर्म में। तो आप उसको स्लो जाओ, जो लॉजिकल प्रोसेस है, जो साइंटिफिक है, जो स्टडिकल प्रूव है, उस प्रोसेस के थ्रू आप fat loss करो तो आप हेल्दी भी रहोगे और वही हेल्दी वे है fat loss करने का, और आपको कोई नुकसान भी नहीं होगा, कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होगा। और एक दूसरी कैटेगरी के लोग वो होते हैं जो किसी से भी एडवाइस ले लेते हैं कि मुझे वेट लॉस करना है, मुझे fat loss करना है, मैं क्या करूँ। और कुछ ज़्यादा पढ़े लिखे लोग उनको एडवाइस कर देते हैं कि आप खाना छोड़ दीजिए, आप वीक में तीन चार फास्ट रखिए, आप केवल लिक्विड डाइट लीजिए। बट वो हेल्दी तरीका नहीं है वेट लॉस करने का। वेट लॉस आपका हो जाएगा उससे, क्योंकि आप बहुत कम कैलोरीज इनटेक करोगे, बट वो हेल्दी तरीका क्यों नहीं है? क्योंकि आप सॉलिड फूड से जो न्यूट्रिशन आपकी बॉडी को मिलने वाला था वो भूखा रह के और सिर्फ लिक्विड डाइट से आपकी बॉडी को नहीं मिलेगा। इससे आप में कमजोरी आ जाएगी, आपका मेटाबॉलिज्म डिसफंक्शन हो जाएगा, आपकी बॉडी में क्रैम्प्स आना स्टार्ट हो जाएंगे, आपका लीवर डिसफंक्शन हो जाएगा, नींद की दिक्कत हो जाएगी, स्ट्रेस हो जाएगा, काफ़ी सारी चीज़ें हो जाएंगी और शायद लॉन्ग टर्म तक भी हो जाएंगी ये चीज़ें। तो ये चीज़ सही नहीं है, इसको अवॉइड करें। अब सही तरीका क्या है? सही तरीका वर्ल्ड वाइड एक ही जो मेन चीज़ यूज होती है जब fat loss की बात आती है, एक ही फॉर्मूला है, वो है फर्स्ट थिंग calorie deficit. अब बहुत लोगों ने calorie deficit वर्ड ही पहली बार सुना होगा, मैंने भी पहली बार ही सुना था जब मैं fitness फील्ड में नहीं था। तो calorie deficit वर्ड बहुत नया है। पहले calorie deficit का थोड़ा सा बता दूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। बाकी अगर पूरा डीप में calorie deficit समझाऊंगा तो ये बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, तो इसके लिए अलग से वीडियो बना देंगे। जब आपको समझ में नहीं आएगी कोई भी टॉपिक तो आप कमेंट कर देना, मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। तो अब calorie deficit समझते हैं। calorie deficit का मतलब है कि जितनी हमारी मेंटेनेंस कैलोरीज हैं हमें उससे कम कैलोरीज खानी है। सिंपल भाषा में समझ लीजिए कि अब मेंटेनेंस कैलोरीज क्या है। मेंटेनेंस कैलोरीज होती हैं कि जितनी कैलोरीज मेरी बॉडी रेस्ट टाइम में, रेस्ट टाइम कौन सा होता है, आप सो रहे हो, आप सोच रहे हो, आपकी हार्ट बीट, आपकी पल्स, नर्वस सिस्टम, जो भी जितनी भी कैलोरीज वो बर्न कर रहा है, वो ये सारा हमारा सिस्टम जो इंटरनल सिस्टम जितनी कैलोरीज बर्न कर रहा है वो हमारी रेस्ट टाइम की कैलोरीज होगी। अब ये मेंटेनेंस कैलोरीज नहीं है, ये रेस्ट टाइम कैलोरीज है। अब इसके प्लस में जितनी कैलोरीज आप एक्टिविटी करके बर्न करते हो, ये टोटल आपकी होगी मेंटेनेंस कैलोरीज। एक तो आपकी रेस्ट कैलोरीज होगी जो आपकी टोटल बॉडी रेस्ट टाइम में आप सो रहे हो, जो जो आप बर्न नहीं कर रहे हो, और दूसरा जो आप बर्न कर रहे हो, टोटल मिला के आपकी मेंटेनेंस कैलोरीज होगी। और मेंटेनेंस कैलोरीज आप निकाल सकते हो अपने हाइट, बॉडी और वेट को। बीएमआर एक फॉर्मूला होता है, बेसल मेटाबॉलिक रेट होता है, वो एक फॉर्मूले में वहाँ पे आप जाओ, गूगल सर्च करो, थोड़ी मेहनत करो, वहाँ पे जाके आप उसमें अपने कैलकुलेशन करके आपकी मेंटेनेंस कैलोरीज निकाल सकते हो। अगर वहाँ से भी आपसे नहीं हो रहा है, किसी को हेल्प चाहिए तो कमेंट कर देना, इंस्टाग्राम सेम नाम से है, वहाँ पे मुझे मैसेज कर देना तो मैं हेल्प कर दूंगा।
अब आते हैं एग्जाम्पल के लिए कि मेरी आ, मेरा वेट लगा लीजिए 90 केजी है तो मेरी मेंटेनेंस कैलोरीज मान के चलते हैं कि तीन हज़ार है। यानी कि हम मान लेते हैं कि 2000 कैलोरीज मेरी रेस्ट टाइम की है और 1000 कैलोरीज मैं पूरे दिन में बर्न करता हूँ। तो टोटल कैलोरीज मेरी हो गई 3000 पर डे। अब calorie deficit यहाँ समझने की चीज़ है कि calorie deficit ये होता है कि मेरी टोटल मेंटेनेंस कैलोरीज तीन हज़ार होगी अब मुझे खानी कितनी है? मुझे खानी है कम से कम तीन हज़ार से नीचे। अब तीन हज़ार से नीचे मैं कितनी भी खा सकता हूँ अपने हिसाब से मैं तीन सौ भी कम कर सकता हूँ, चार सौ भी कम कर सकता हूँ, पाँच सौ भी कम कर सकता हूँ। एकदम से ज़्यादा कम भी नहीं करना है, ये भी समझने की चीज़ है। आपकी मेंटेनेंस कैलोरीज तीन हज़ार है, आप एक हज़ार कैलोरीज पे डायरेक्ट आ गए हो, वो भी चीज़ आपके लिए नुकसानदायक है, वो भी चीज़ कमज़ोरी कर देगी। तो इसलिए आपको थोड़ी सी कम करनी है कैलोरीज, मेंटेनेंस कैलोरीज से। आपने एग्जांपल मान के चलते हैं कि हमने 300 कैलोरीज फर्स्ट वीक कम कर दी। अब एक वीक में हमारी कैलोरीज कितनी कम हुई? सात सौ ये सात हाँ, सात होते हैं, सात ये इक्कीस सौ, तो तीन सौ इक्कीस सौ कैलोरीज हमारी जो है वो कम होगी एक वीक में। तो अब हमें पता चल जाएगा कि एक वीक में इक्कीस सौ कैलोरीज हमने जो है डिफिशिएट कर दी अपनी डाइट से, तो हमारा कितना केजी वेट कम हुआ। आपको लग रहा है कि आप तीन सौ की बजाय पाँच सौ और कम कर सकते हो और उससे आपका ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आएगा, तो आप अगले हफ्ते से चार सौ या पाँच सौ calorie deficit करके और अच्छे से अपना वेट लॉस में जर्नी स्टार्ट कर सकते हो। तो आपको धीरे धीरे इसमें क्या रहेगा, आपको हर वीक अपना जो हर वीक मतलब डे बाय डे छोड़ के भी आप अपना वेट चेक करना है, अपनी कंडीशनिंग चेक करते रहना है कि इफेक्ट क्या आ रहा है। आप ऐसा भी हो सकता है कई बार कि जो मेंटेनेंस कैलोरीज थोड़ी ऊपर नीचे रहती हैं, ये कोई ऐसा वो प्रूफ वाली चीज़ नहीं है। तो जो फॉर्मूला एक माना हुआ फॉर्मूला है कि लगभग इतनी मेंटेनेंस कैलोरीज होती हैं। कहीं आपकी मेंटेनेंस कैलोरीज आपको निकल के आती हैं कि आपकी मेंटेनेंस कैलोरीज तीन हज़ार हैं और आपने सत्ताईस सौ खाना शुरू कर दिया और गलती से अगर आपकी बॉडी सत्ताईस सौ पे सरप्लस कैलोरीज में ही रहती है तो आपका वेट लॉस होने के बजाय गेन में ही रहोगे। तो चेक करते रहना बहुत ज़रूरी है इस चीज़ को कि हाँ आपने कैलोरीज कम की थी तो वेट लॉस हुआ। अगर आपको लग रहा है कि इतनी कैलोरीज कम करने से आपका वेट लॉस नहीं हुआ है तो आप और कैलोरीज को कम कर दीजिए। तो यही यही चीज़ है calorie deficit. तो आपने अब एक चीज़ कर ली calorie deficit, तो मेन आप fat loss में 80 परसेंट तक पहुंच गए। अब calorie deficit, मैं ये नहीं कह रहा हूँ आपको कम खाना है, मैंने अभी तक बोला ही नहीं आपको कम खाना है, आपको कम नहीं खाना है, आप खाओ, खूब खाओ, पर आपकी कैलोरीज, आपकी मेंटेनेंस कैलोरीज जो टारगेट आपने रखा है उससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। और आपको अच्छा फूड खाना है जो आपको सारे न्यूट्रिशंस भी दे दे, सारी सारे मिनरल्स, विटामिन्स, एवरीथिंग सब कुछ आपको मिल भी जाए, और आपका पेट भी भरा रहे, आप भूखे भी ना मरो, तो वो है एक हेल्दी तरीका। तो अब आपने ये लगा लो 80 परसेंट काम वेट लॉस का कर लिया, क्योंकि जब आप calorie deficit पे होते हो, जब आप मेंटेनेंस कैलोरीज से कम कैलोरीज इंटेक कर रहे होते हो, यानी कि कम खाना खा रहे होते हो मेंटेनेंस कैलोरीज से, तब आपकी बॉडी जो स्टोर्ड फैट है वो एनर्जी के रूप में यूज करना स्टार्ट कर देती है। इसीलिए हमारा fat loss होता है। जब हमारा स्टोर्ड फैट एनर्जी के रूप में यूज होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि आपकी मेंटेनेंस कैलोरीज तीन हज़ार हैं और आप यूज कर रहे हो वहाँ से सत्ताईस सौ कैलोरीज इंटेक कर रहे हो, तो जो तीन सौ कैलोरीज आपकी मेंटेनेंस के लिए यूज होंगी वो आपके स्टोर्ड फैट से यूज होंगी। अब एक चीज़ और आती है, अब सिर्फ हम अगर विदाउट एक्सरसाइज इस चीज़ पे जाएंगे तो रिजल्ट बहुत स्लो हो जाएगा। एक तो आपकी मेंटेनेंस कैलोरीज आपने तीन सौ वहाँ से काटी, अब कुछ कैलोरीज हम मसल बिल्डअप करके बर्न करेंगे। तो दूसरा तरीका है कि आप, चलो ठीक है मैं बोल नहीं रहा सब लोग जिम नहीं जा सकते हैं, तो आप कम से कम घर पे होम वर्कआउट, कंपाउंड मूवमेंट्स होते हैं, फ्री स्क्वाट होता है, उसके बाद आप कुछ भी छोटे मोटे इक्विपमेंट्स यूज़ करके हर मसल की एक्सरसाइज कर सकते हो। इंटेंस वर्कआउट नहीं कह रहा मैं, सबको बॉडी बिल्डर बनने की नहीं कह रहा हूँ, जितना जिससे हो रहा है मसल का वर्कआउट, थोड़ा सा मसल वर्कआउट, थोड़ा सा कार्डियो मिक्स करके, मतलब थोड़ी सी बर्न आउट करो खुद से कैलोरीज। और फिर दूसरा आप फर्स्ट थिंग जो इतनी अच्छी कर ही रहे हो, calorie deficit पे हो, दूसरा यहाँ से मसल बिल्ड भी कर रहे हो। मसल बिल्ड और fat loss दोनों एक दूसरे के जो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हैं। आप जितना मसल गेन करोगे उतना फैट आपका लॉस होगा, ये चीज़ है। तो आपको फर्स्ट थिंग calorie deficit, दूसरा थिंग जो भी है तो कोशिश करो कंपाउंड मूवमेंट एक्सरसाइज करने की। स्क्वाट हो गया, पुशअप्स, डिप्स, बेंच प्रेस, ये सारी चीज़ें कंपाउंड मूवमेंट्स में आती हैं। इससे कार्डियो हो गया थोड़ा सा अच्छा, मतलब तो इस ये दोनों चीज़ों का मिक्सअप करके ही जो है हेल्दी तरीका है fat loss करने का। बाबा जी के प्रसाद से जो ऋतिक रोशन नहीं बना सकता है आपको, उस चीज़ से दूर रहें। दूसरी चीज़, भूखा मरने की कोई ज़रूरत नहीं है। कोई आपको ये खाना छोड़ के वेट कम करने का मतलब नहीं है, क्योंकि जिस दिन खाना खाना स्टार्ट करोगे वेट दोबारा पुट ऑन हो जाएगा, ठीक है। तीसरी चीज़ जो ये लोग कहते हैं कि भाई रात को एक वो पानी लो, उसमें चार पांच तरह के बीज डाल दो और अपना सुबह उठ के पी लो, बहुत अच्छा रिजल्ट आ जाएगा, दस दिन में मेरा चार के जी कम हो गया, मेरा पाँच के जी कम हो गया। कॉमन सेंस लगाओ, ये चीज़ पॉसिबल है कि मैं किसी की कोई अजीब सा पानी पीऊँगा, किसी भी बीज दबा के खा जाऊँगा कच्चे पुक्के, यार ऐसा वैसा कुछ हो जाएगा? ये चीज़ पॉसिबल है? ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। तो आप सेंसलेस बातें मत सुनो, अपना टाइम वेस्ट मत करो। जो चीज़ लॉजिकल है, जो सही है, मैं वही बोलूँगा, वही डिस्कस करूँगा यहाँ पे, ठीक है। तो जो चीज़ आपको है कि भाई लॉजिकल चीज़ क्या है, calorie deficit और एक्सरसाइज, यही तरीका है, यही यूज़ करना है। टाइम बहुत है, सबके पास 24 घंटे हैं, आप जॉब करते हो, स्टूडेंट हो, एवरीथिंग, सब सबका सब अपना अपना काम कर रहे हैं, तो अपने बिजी शेड्यूल से थोड़ा सा टाइम अपने लिए निकालो। थोड़ा जल्दी सो जाओ, थोड़ा जल्दी उठ लो, या थोड़ा लेट सो जाओ, लेट को कर लो। वर्क, वर्कआउट का कोई टाइम नहीं होता, आप फोकस करो, मोटिवेटेड रहो और अपना वर्कआउट करो, और खाने पीने का थोड़ा रिसर्च करो, खुद थोड़ी मेहनत करो, लोगों के बताने से इतना नहीं होगा। तो ये था हेल्दी वे, सच्चाई यही थी। बाकी यूट्यूबरों की तरह मैं भी थोड़ी सी एक यहाँ पे एक पानी लेता, चार उसमें दाने डालता, उसको बोलता चार घंटे इसको रख दो, खा लो पी लो, वेट कम हो जाएगा। तो ऐसे व्यूज़ भी नहीं चाहिए मेरे को। तो सच्चाई यही थी दोस्तों। तो अगर अब एक चीज़ बोलूँगा, अगर इस वीडियो में आपको लगे कि कुछ दम है, अगर ये वीडियो किसी के काम आ सकती है, सच्चाई से सामना करना बहुत ज़रूरी है, तो इस वीडियो को एक छोटा सा लाइक और शेयर कर देना, क्योंकि इससे मेरा मोटिवेशन बढ़ जाएगा। अभी मेरे बहुत कम सब्सक्राइबर हैं और ये वीडियो मैं सिर्फ उन्हीं सब्सक्राइबर्स को सोच के बना रहा हूँ, ठीक है। अगर आपको लगे इस वीडियो में कुछ दम है तो इसको शेयर कर देना, ताकि मुझे मेरा मोटिवेशन थोड़ा सा बना रहे। और लास्टली बोलूँगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और इसके बाद भी किसी को कोई डाउट रहता है किसी चीज़ पे, कोई भी चीज़ समझ नहीं आती है, कोई भी मेरा वर्ड टॉपिक, कोई और चीज़ भी पूछनी आउटर वर्ड, तो सेम नाम से मेरा इंस्टाग्राम है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, बुल fitness ऑफिशियल, तो आप वहाँ पे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो, जैसा भी आपको सूटेबल लगे वो चीज़ आप कर सकते हो। मैं कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी उस टॉपिक पे वीडियो बनाने की या आपको पर्सनल रिप्लाई करने की, जो भी पॉसिबल वे होगा आऊँगा मैं वहाँ पे, पहुँचूँगा आप तक। तो तब तक के लिए मिलते हैं, और एक छोटा सा कमेंट करके ज़रूर बता देना कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।